नमस्कार साथियों, पिछली वीडियो में हमने चर्चा की थी आरटेट 2011 और 2012 और REET परीक्षा 2015 और 2017 में राजनीति विज्ञान विषय से संबंधित पूछे गए कुछ प्रश्नों की, जिसमें मुख्यतः भारतीय संविधान और लोकतंत्र और प्रस्तावना, इन दो टॉपिक से रिलेटेड कुछ प्रश्न थे। आज हम उसी कड़ी में थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और दो टॉपिक से रिलेटेड कुछ प्रश्नों को और देखते हैं। यहाँ पे पहला टॉपिक है मौलिक अधिकार और दूसरा टॉपिक है मौलिक कर्तव्य। इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं इन चारों परीक्षाओं में, उन प्रश्नों का स्तर कैसा है, उन प्रश्नों का लेवल कैसा है, किस तरीके से कैसे क्या पूछे गए और उन प्रश्नों की व्याख्या विश्लेषण के साथ हम समझने की कोशिश करते हैं। देखें, सबसे पहले मौलिक अधिकार से संबंधित कुछ प्रश्न आपके सामने हैं। पहला प्रश्न पूछा गया आरटेट 2011 में, और प्रश्न का स्तर जब आप देखेंगे तो बहुत औसत और साधारण स्तर के प्रश्न हैं। भारतीय संविधान में ग्यारह चौवालीसवें संविधान संशोधन के पश्चात मूल अधिकारों की संख्या है, वर्तमान में मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है ये पूछा गया है। मतलब ये कि चौवालीसवें संविधान संशोधन के बाद में मौलिक अधिकार कितने बचे हैं हमारे यहाँ संविधान में। पहला ऑप्शन छः, दूसरा ऑप्शन सात, तीसरा ऑप्शन आठ और चौथा ऑप्शन पाँच। कितने मौलिक अधिकार यहाँ पे भारतीय संविधान में प्रदत्त किए गए हैं लोगों को। तो देखिए, इस बारे में आप जानते हैं कि मूल संविधान जो था, मौलिक अधिकार हम जानते हैं कि अमेरिका से प्रभावित होकर हमारे संविधान में शामिल किए गए। संविधान का भाग तीन और भाग तीन में अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक मौलिक अधिकारों का जिक्र है। मूल संविधान में जो ये मौलिक अधिकार प्रदत्त किए गए, ये मौलिक अधिकार सात थे। ये सात मौलिक अधिकार कौन-कौन से थे इसकी चर्चा हम करेंगे आगे। लेकिन आप जानते हैं चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में होता है, मोरारजी देसाई सरकार, जनता पार्टी सरकार, और उसके उनके समय में चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ और इसके द्वारा एक मौलिक अधिकार, संपत्ति का अधिकार जो आर्टिकल 31 में दिया गया था, उस संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की श्रेणी से समाप्त किया गया और आर्टिकल 300 क में उसे स्थापित किया गया कानूनी अधिकार के रूप में। तो उसके बाद से 1978 के बाद से हमारे यहाँ मौलिक अधिकारों की संख्या जो बचती है वो बचती है छह। इस तरीके से यदि इस प्रश्न के सही उत्तर की बात करें तो ये होगा ए, छह मौलिक अधिकार हैं। देखिए, मूल संविधान में सात मूल अधिकार थे, चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ 1978 में हुआ और इसके द्वारा संपत्ति का अधिकार इसे समाप्त कर दिया गया जो पहले अनुच्छेद 31 में था।
और इसे किया गया यहाँ से समाप्त और नए अधिकार के रूप में इसे जोड़ा जाता है, एक नया अनुच्छेद जोड़ा जाता है आर्टिकल 300 क। लेकिन यह अब मौलिक अधिकार नहीं बचा, क्योंकि आप जानते हैं मौलिक अधिकार वे अधिकार हैं जो भाग तीन में दिए गए हैं। अब ये भाग तीन में नहीं रहा बल्कि आर्टिकल 300 क में चला गया और यहाँ पे ये बनता है कानूनी अधिकार या विधिक अधिकार, मूल अधिकार के रूप में यह समाप्त हो गया। तो वर्तमान में मौलिक अधिकारों की संख्या छह बचती है। कौन-कौन से मौलिक अधिकार है इसकी चर्चा हम आगे देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? नहीं को विशेष ध्यान रखें, प्रश्न पूछा गया है आरटेट 2012 में, कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? अभी पिछले प्रश्न में आपने समझा छह मौलिक अधिकार हैं, वो छह मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं ये हम समझेंगे तो हमें पता चल जाएगा कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है। बहुत सामान्य स्तर का प्रश्न है, लगभग सभी विद्यार्थी इस बारे में समझते हैं, जानते हैं। पहला ऑप्शन समानता का अधिकार, दूसरा ऑप्शन स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा मतदान का अधिकार और चौथा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो देखें, अगर हम बात करें मौलिक अधिकारों की तो वर्तमान में छह मौलिक अधिकार हैं और छह मौलिक अधिकार कौन से हैं वो आपके सामने हैं। पहला मौलिक अधिकार, और ये पहला मौलिक अधिकार है समानता का अधिकार, और समानता का अधिकार दिया गया है आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक। दूसरा मौलिक अधिकार, और ये दूसरा मौलिक अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार, और इसका वर्णन है आर्टिकल 19, 20, 21 और 22 में। इसके बाद में तीसरा मौलिक अधिकार है वो है शोषण के विरुद्ध अधिकार, आर्टिकल 23 और 24, इसमें तीसरा मौलिक अधिकार दिया गया। चौथा मौलिक अधिकार धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार समझिए इसको, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, और ये आर्टिकल 25 से 28 ये दिया गया है। फिर पांचवा मौलिक अधिकार है वो संस्कृति और शिक्षा का अधिकार है, जो आर्टिकल उन-, 29 और 30 में दिया गया है। फिर यहां पे एक अधिकार और था मूल संविधान में, और वो था अनुच्छेद 31 में संपत्ति का अधिकार। संपत्ति का अधिकार था मूल संविधान का हम की हम बात कर रहे हैं, और ये दिया गया था आर्टिकल 31 में। लेकिन 44वें संविधान संशोधन द्वारा अभी पिछले प्रश्न में आपने देखा था, इसे क्या कर दिया जाता है, मूल अधिकार के रूप में समाप्त कर दिया जाता है। फिर यहाँ पे वर्तमान समय की बात करें तो छठा मूल अधिकार आर्टिकल 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32। तो ये छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं।
तो देखें, इस प्रश्न में पूछा गया कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है। समानता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है, शोषण के का, शोषण के विरुद्ध अधिकार, सॉरी शोषण का अधिकार नहीं है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार है वो आर्टिकल तेईस और चौ-, तेईस और चौबीस में। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा का अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार। यहाँ दिया गया है समानता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है, समानता का अधिकार अभी आपने पढ़ा कहाँ से कहाँ तक, याद कीजिए इसको। ये दिया गया है आर्टिकल 14 से 18। स्वतंत्रता का अधिकार ये दिया गया है आर्टिकल 19 से 22। फिर संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये आप जानते हैं छठा मूल अधिकार आर्टिकल 32। मतदान का अधिकार, ये इसका जिक्र आगे देखिए इसमें कहीं नहीं किया गया है। हालांकि मतदान का अधिकार हमें दिया गया है, लेकिन मतदान का अधिकार मौलिक अधिकार के रूप में नहीं है, भाग 3 में इसका जिक्र नहीं है। जबकि मतदान देने की बात, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का जो जिक्र किया गया वो आर्टिकल 326 में किया गया है। और चूंकि आर्टिकल 326 में इसका जिक्र है तो वो मौलिक अधिकार की श्रेणी में नहीं आता। तो मतदान देने का हमें अधिकार तो है, लेकिन हमारा मतदान देने का अधिक, मतदान का अधिकार मूल अधिकारों के दायरे में, मूल अधिकारों की श्रेणी में नहीं आता। तो मूल अधिकार नहीं है तो इसका सही उत्तर होगा मतदान का अधिकार। देखिए अगला प्रश्न, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता को समाप्त किया गया है? भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता को समाप्त किया गया है? REET परीक्षा 2017 में पूछा गया प्रश्न, अस्पृश्यता का अंत किया गया हमारे यहाँ, लेकिन वो कौन से अनुच्छेद में उसका जिक्र है? पहला ऑप्शन अनुच्छेद 16, दूसरा ऑप्शन अनुच्छेद 17, तीसरा अनुच्छ-, ऑप्शन अनुच्छेद 18 और चौथा अनु-, ऑप्शन अनुच्छेद 19। अस्पृश्यता का अंत कौन से अनुच्छेद में दिया गया है? देखिए, ये आपने अभी पढ़ा था कि समानता का एक अधिकार दिया गया है, पहला ही, पहले ही अधिकार की हमने चर्चा की थी, और उसमें अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक उसका जिक्र है। 16, 17, 18 समानता के अधिकार में आते हैं। आर्टिकल 19 आप जानते हैं स्वतंत्रता के अधिकार में आ जाता है। तो अस्पृश्यता का, का, की जो चर्चा की गई वो कौन से अनुच्छेद में है? बहुत सामान्य सा है। अगर हम इस आर्टिकल 16 की बात करें तो आप जानते हैं आर्टिकल 16 लोक नियोजन में अवसर की समता की बात करता है कि लोक नियोजन में समान अवसर प्रदान किए जाएंगे समस्त नागरिकों को। नागरिक शब्द का उल्लेख है, ये विशेष और ध्यान रखें, आर्टिकल 16 में नागरिक शब्द का उल्लेख है। आर्टिकल 17 में आप जानते हैं अस्पृश्यता का अंत किया गया है कि अस्पृश्यता का अंत, अस्पृश्यता का जो आचरण होगा वो दंडनीय अपराध होगा, इसे समाप्त कर दिया गया। आर्टिकल 18 आप जानते हैं उपाधियों का अंत किया गया, उपाधियों के निषेध की चर्चा करता है। और आर्टिकल 19 में आप जानते हैं छह प्रकार की स्वतंत्रताओं का जिक्र है, छह प्रकार की स्वतंत्रताएं दी गई आर्टिकल उन्नीस एक में, जिसमें आर्टिकल उन्नीस एक क, उन्नीस एक ख, ग, घ, ड़, च और छ। सात थी मूल संविधान में, एक को समाप्त कर दिया गया संपत्ति की स्वतंत्रता को, वर्तमान में छह है। तो इस तरीके से अगर हम इसमें बात करें तो आर्टिकल 17, अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता के को समाप्त करने का जिक्र करता है, इसमें इसका उल्लेख किया गया है। देखें आर्टिकल 16 में लोक नियोजन में अवसर की समता की बात की गई है। लोक नियोजन का मतलब सरकारी नौकरियां, उसमें समान अवसर प्रदान किए जाएंगे। ये आर्टिकल 17 अस्पृश्यता के अंत की बात करता है। आर्टिकल 18 उपाधियों के अंत की बात करता है। और आर्टिकल 19 ये छह प्रकार की स्वतंत्रताएं उसका जिक्र करता है, जिसके अंतर्गत पहली स्वतंत्रता विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता उन्नीस एक क में, फिर उन्नीस एक ख में आप जानते हैं सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, ग में संघ बनाने की स्वतंत्रता, घ में भारत के भीतर कहीं भी भ्रमण करने की स्वतंत्रता, उन्नीस एक अड़े में वो भारत में कहीं भी बस जाने या निवास करने की स्वतंत्रता, उन्नीस एक छः में संपत्ति की स्वतंत्रता थी लेकिन उसे समाप्त कर दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। और उन्नीस एक छः उसमें दिया गया है कि वृत्ति, व्यापार, कारोबार करने की स्वतंत्रता, वो आर्टिकल उन्नीस एक छः है। तो ये आर्टिकल 19 में स्वतंत्रताएं दी गई छह प्रकार की। तो इसका सही उत्तर होगा अनुच्छेद 17। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। समझिए कि REET परीक्षा 2015 में प्रश्न पूछा गया। देखिए प्रश्नों का स्तर बहुत सामान्य से प्रश्न है। वह संवैधानिक संशोधन जो शिक्षा के अधिकार से संबंधित है, शिक्षा का अधिकार, आप जानते हैं कौन से संविधान संशोधन से शिक्षा के अधिकार को शामिल किया गया। तो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि शिक्षा का अधिकार कौन से अनुच्छेद में है। इस बात को आप समझेंगे तो आप संविधान संशोधन आपको निश्चित तौर पर याद आ जाएगा। पहला ऑप्शन बयालीसवां संशोधन, दूसरा बावनवां संशोधन, तीसरा इकसठवां संशोधन और चौथा ऑप्शन छियासीवां संशोधन। तो निश्चित तौर पे आप शायद इसका उत्तर जानते हैं। इसका सही उत्तर होगा छियासीवां संविधान संशोधन 2002। इसके द्वारा हमारे यहाँ संविधान में एक अनुच्छेद जोड़ा गया अनुच्छेद 21 के, और इसके तहत शिक्षा का अधिकार प्रदान किया गया। छियासीवां संविधान संशोधन किया जाता है 2002 में, अनुच्छेद जोड़ा जाता है आर्टिकल 21 के, और आर्टिकल 21 के के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को, ये ध्यान रखें विशेष तौर पे, शिक्षा का अधिकार केवल 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को प्राप्त है। प्राथमिक शिक्षा इसके दायरे में आती है। अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का अधिकार प्रदत्त किया गया। ये 2002 में अधिकार, ये अनुच्छेद जोड़ा गया आर्टिकल 21 के, और इस संबंध में फिर संसद ने जो अधिनियम पारित किया, कानून बनाया, वो आरटीई एक्ट आप जानते हैं 2009 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम आता है, वो लागू होता है 1 अप्रैल 2010 से। RTE act, right to education act आता है 2009, और ये लागू जो हुआ वो 1 अप्रैल 2010 से ये लागू हो जाता है। तो इस तरीके से ये छियासीवां संविधान संशोधन इसका उत्तर होगा, छियासीवां संविधान संशोधन। देखिए अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 संबंधित है, आर्टिकल 25 के बारे में पूछा गया है। तो पहली बात तो आप ये तय कीजिए कि हमारे जो छह मौलिक अधिकार हैं, इन छह मौलिक अधिकारों में से आर्टिकल 25 से रिलेटेड कौन सा अधिकार है। जैसे समानता का अधिकार आर्टिकल 14 से 18, स्वतंत्रता का अधिकार 19 से 22, शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल तेईस से 24, इसके अलावा उसके बाद में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 25 से 28, आर्टिकल 29 और 30 संस्कृति और शिक्षा का अधिकार, और आर्टिकल 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो आर्टिकल 25 का संबंध धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार से है, जो आर्टिकल 25 से शुरू होता है 28 तक जाता है। तो 25 का संबंध किससे? 25 में कौन क्या बात दी गई धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित? पहला ऑप्शन है अंतःकरण की स्वतंत्रता तथा किसी भी धर्म के पालन, अभ्यास और प्रचार की स्वतंत्रता। दूसरा ऑप्शन है धर्म, मूलवंश, जाति, भाषा या इनमें से किसी के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। सी में है शिक्षा का अधिकार और डी में है अल्पसंख्यक संस्थाएँ। इसमें से कौन सा इसका सही उत्तर होगा? अधिकांश विद्यार्थी मेरे ख्याल से इसका उत्तर जानते हैं अच्छे तरीके से, लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा और विश्लेषित करें तो इसमें एक दो और अलग बातें शायद आपको जानने में मिले और आप शायद उस बात, उस के संबंध में शायद थोड़ा सा गलत जानते होंगे, उसको थोड़ा सा हम सही दिशा में समझने की थोड़ी कोशिश करेंगे इस प्रश्न के माध्यम से। आर्टिकल 25 आप जानते हैं अंतःकरण की स्वतंत्रता की बात करता है। धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में पहला ही अनुच्छेद आर्टिकल 25 है, जो कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति को अंतःकरण की स्वतंत्रता प्राप्त होगी और उसके अनुसार उसे किसी भी धर्म को मानने, उसके अनुसार आचरण करने और उसका प्रचार करने की स्वतंत्रता होगी। यह आर्टिकल 25 कहता है। तो आर्टिकल 25 के अंतर्गत ये बात की गई है। तो आर्ट इस प्रश्न का उत्तर होगा अंतःकरण की स्वतंत्रता, किसी भी धर्म के का पालन करने, उसको मानने, उसके अनुसार आचरण करने मतलब अभ्यास करने और उसका प्रचार करने की स्वतंत्रता वो प्रदान की गई है। REET परीक्षा 2017 में यह प्रश्न पूछा गया था। लेकिन एक प्रश्न मैं आपसे इसी प्रश्न के माध्यम से पूछता हूं कि चलिए इसका संबंध अनुच्छेद 25 से है, ये ठीक है। आप ये बताएं इसका संबंध कौन से अनुच्छेद से है? धर्म, मूलवंश, जाति, भाषा या इनमें से किसी के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। इसका संबंध कौन से अनुच्छेद से है? आप अगर इस प्रश्न के बारे में, जहां तक मेरा मानना है और जहां तक मेरा अनुभव है, ज्यादातर विद्यार्थी वो अनुच्छेद 15 का जिक्र करेंगे या कुछ विद्यार्थी अनुच्छेद 16 का जिक्र करेंगे। अनुच्छेद 15 एक या अनुच्छेद 16 दो, उससे रिलेटेड शायद आपका उत्तर ये हो सकता है। आप शायद इसके बारे में सोचते हैं, लेकिन अगर आप आर्टिकल 15 और 16 के बारे में इसको इससे जोड़ते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप इस बारे में थोड़ा सा कंफ्यूज हैं। असल में आर्टिकल 15 और 16 में ऐसी बात नहीं की गई है। आर्टिकल 15 एक कहता है, वो उसमें पांच आधार दिए गए हैं, ध्यान से पढ़िएगा इसको, ध्यान से समझना इसको, कि आर्टिकल 15 कहता है कि राज्य नागरिकों में किसी धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान, ये शब्द आया है, ये शब्द आया है, ये शब्द आया है, तीनों शब्द आए हैं निश्चित तौर पे। लेकिन आगे जो दो शब्द और हैं उसमें धर्म, मूलवंश, जाति, एक शब्द तो है वो लिंग। आर्टिकल 15 और 16 की बात कर रहा हूं मैं, वहां पे एक तो है चौथा लिंग और <clears throat> फिर है जन्म स्थान। ये आर्टिकल 15 की बात है। तीन, एक, दो, तीन तो ये और दो ये, इस तरीके से पांच आधारों पर भेदभाव के निषेध की बात की गई है। जबकि आर्टिकल 16 दो में ये आधार सात हैं, एक, दो, तीन, पहला, दूसरा, तीसरा, तीन आधार ये, चौथा ये, पांचवा ये। तो आर्टिकल 15 एक के समान पांच आधार तो ये, और आर्टिकल 16 दो में कहा गया लोक नियोजन के संबंध में नागरिकों से पांच तो ये और दो आधार और बताए, इन आधारों पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। और वो दो आधार और कौन-कौन से हैं? एक तो है उद्भव और सातवां है निवास। इन, इन आधारों पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये आर्टिकल 15 और 16 का जिक्र कर रहा हूं मैं। 15 में ये पांच आधार यहां तक और आर्टिकल 16 में ये सात आधार, इन आधारों पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। मतलब ये कि आर्टिकल 15 और 16 में भाषा का कोई जिक्र नहीं किया गया है।
तो ये फिर इसका संबंध कौन से अनुच्छेद से है? जब आप आर्टिकल 29 पढ़ते हैं, 29 में आपने पढ़ा होगा, आर्टिकल 29 के दो क्लोज हैं, उनतीस एक और उनतीस दो। आर्टिकल 29 कहता है कि सभी व्यक्तियों, जितने भी नागरिक हैं भारत के, प्रत्येक वर्ग के नागरिकों को अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति के संरक्षण का अधिकार होगा। यह आर्टिकल उनतीस एक में कहा गया। लेकिन आर्टिकल उनतीस दो एक बात कहता है, और वो कहता है कि राज्य द्वारा संचालित या उसके द्वारा वित्त पोषित शिक्षण संस्थाएं हैं, उन शिक्षण संस्थाओं वहाँ पे किसी प्रकार का प्रवेश, बच्चे जो प्रवेश दिया जाएगा वहाँ पे उनमें स्कूलों में, उन शिक्षण संस्थाओं में, उसमें प्रवेश में किसी भी धर्म, मूलवंश, जाति या भाषा, इस आधार पर किसी प्रकार का कोई विभेद नहीं किया जाएगा। मतलब कि उन शिक्षण संस्थानों में किसी जो सरकारी शिक्षण संस्थान है या फिर राज्य द्वारा पोषित शिक्षण संस्थान है, उन शिक्षण संस्थानों में किसी भी विद्यार्थी के प्रवेश देने में किसी धर्म, मूलवंश, जाति या भाषा के आधार पर कोई विभेद नहीं किया जाएगा। तो इसका संबंध असल में अनुच्छेद उनतीस दो से है। आर्टिकल उनतीस दो है ये। शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश देने में इन आधारों पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। और शिक्षा का अधिकार आप जानते हैं वो है आर्टिकल 21 के, और अल्पसंख्यक संस्थाएं वो आर्टिकल 30 है। इस तरीके से ये प्रश्न है जिसको हम थोड़ा सा और बेहतर तरीके से इस प्रकार से समझ सकते हैं। देखिए अगला प्रश्न आप देखेंगे, इसकी व्याख्या हम कर चुके हैं, आर्टिकल उनतीस दो में है ये कि शिक्षण संस्थानों में प्रवेश में इन आधारों पर धर्म, मूलवंश, जाति, भाषा या इनमें से कोई किसी आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। चार आधार ये बताए गए। देखें मौलिक अधिकार के बाद में मौलिक कर्तव्य से संबंधित कुछ प्रश्न और पूछे गए और उन्हीं प्रश्नों को हम थोड़ा सा और यहाँ पे समझते हैं। किस समिति की सिफारिशों के आधार को आधार मानकर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य जोड़े गए? बहुत साधारण सा प्रश्न है। मौलिक कर्तव्य आप जानते हैं हमारे संविधान में मूलतः शामिल नहीं थे, लेकिन बाद में एक संविधान संशोधन किया गया और उस संविधान संशोधन के माध्यम से भारत के संविधान में एक भाग जोड़ा जाता है, उसके अंतर्गत एक अनुच्छेद जोड़ा जाता है और उसमें कुछ मौलिक कर्तव्य वो शामिल किए जाते हैं। तो वो कौन सी समिति ने सिफारिश की थी जिस सिफारिश के आधार पे उस अमेंडमेंट के माध्यम से और ये मौलिक कर्तव्य जोड़े गए? REET परीक्षा 2015 में ये प्रश्न पूछा गया है। पहला ऑप्शन सरदार स्वर्ण सिंह समिति, दूसरा ऑप्शन अशोक मेहता समिति, तीसरा ऑप्शन सादिक अली समिति और चौथा ऑप्शन हेगड़े समिति। बहुत सामान्य सा प्रश्न है। आप जानते हैं सरदार स्वर्ण सिंह समिति का गठन होता है इंदिरा गांधी सरकार के समय, और इस समिति की सिफारिशों के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान में मौलिक कर्तव्य जोड़े जाते हैं। तो इसका सही उत्तर होगा सरदार स्वर्ण सिंह समिति। इस समिति की सिफारिश के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा मूल कर्तव्य जोड़े जाते हैं, शामिल किए जाते हैं, संविधान में एक भाग जोड़ा जाता है। उस भाग की चर्चा हम अगले प्रश्न में करेंगे क्योंकि अगला प्रश्न उसी से संबंधित है। चलिए अगला प्रश्न देखें, भारत के संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्यों को सन्निहित किया गया है, शामिल किया गया है, कौन सा भाग है? REET परीक्षा 2017 है, सीधा सीधा भाग पूछा है, सामान्य सा प्रश्न है, कौन सा भाग है? पहला ऑप्शन भाग पांच, बी भाग दो, सी भाग चार एक और डी भाग छह। तो कौन सा भाग है जिसका मौलिक कर्तव्यों से संबंध है, मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है? तो इसमें देखें, आप जानते हैं मूल संविधान का हिस्सा नहीं था, मौलिक कर्तव्य मूल संविधान में शामिल नहीं थे, बयालीसवें संविधान संशोधन में द्वारा इसे शामिल किया गया। तो ये एक भाग जोड़ा गया संविधान में, भाग चार क या चार ए, इंग्लिश में कहेंगे तो चार ए हो जाएगा, हिंदी में कहेंगे तो चार क हो जाएगा। और इसके अंतर्गत अनुच्छेद जोड़ा जाता है, एक अनुच्छेद इक्यावन ए कह दीजिए या इक्यावन क कह दीजिए, और उसके अंतर्गत इसमें कितने मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए? दस मौलिक कर्तव्य शामिल किए जाते हैं। उसके बाद में एक और संविधान संशोधन होता है, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में, और उसके द्वारा इसमें एक मौलिक कर्तव्य और जोड़ दिया जाता है, तो मौलिक कर्तव्यों की संख्या बढ़ के हो जाती है ग्यारह। तो ये ग्यारह मौलिक कर्तव्य कौन से भाग में है? संविधान के भाग चार क में शामिल किए गए। तो ये भाग चार क, ये इसका सही उत्तर होगा। संविधान के भाग चार क में इसका जिक्र है। भाग पांच में क्या है आप जानते हैं, केंद्र सरकार है, केंद्र या संघ सरकार, इसका जिक्र भाग चार, भाग पांच में है, जो कि अनुच्छेद आर्टिकल बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक विस्तृत है। भाग दो आप जानते हैं, इसका संबंध नागरिकता से है और नागरिकता से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रावधान वो सारे इसमें दिए गए। कौन व्यक्ति भारत का नागरिक होगा और न, अगर नागरिक है तो कैसे नागरिकता को छोड़ा जा सकता है, अगर नागरिक नहीं है तो कैसे नागरिकता को प्राप्त किया जा सकता है, वो सारे प्रावधान उसमें दिए गए। भाग छः, इसका संबंध राज्य सरकार से है और इसके अंतर्गत अनुच्छेद, इसका विस्तार आर्टिकल एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस यहाँ तक ये विस्तृत है भाग छः, इसमें राज्य सरकार, जैसे यहाँ केंद्र सरकार है जिसमें केंद्र सरकार का शासन कैसे चलेगा, कार्यपालिका, व्यवस्थापिका, न्यायपालिका। जैसे कार्यपालिका में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद, महान्यायवादी, व्यवस्थापिका में संसद, उसके दोनों सदन वगैरह विस्तार से सारा दिया गया। इसके अलावा अध्यादेश वगैरह, सुप्रीम कोर्ट वगैरह, कैग, वो सारा इसके दायरे में है। और इसमें राज्य सरकार के अंतर्गत राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्री परिषद, महाधिवक्ता, राज्य विधानमंडल और हाईकोर्ट, वो सारा इसके दायरे में है। चलिए देखें मौलिक कर्तव्य, हम यहाँ पे फिर से वही जिसकी हमने व्याख्या की थी, यहाँ थोड़ा सा स्लाइड के माध्यम से और समझ लीजिए। मौलिक कर्तव्य भाग चार के, के में है, चार ए में है, अनुच्छेद इक्यावन ए बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा ये भाग जोड़ा गया, आप जानते हैं इस भाग को जोड़ा जाता है, लेकिन इस समय मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे, वो दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। बाद में छियासीवां संविधान संशोधन, वो संविधान संशोधन जिसके द्वारा आर्टिकल 21 के में शिक्षा का अधिकार दिया गया था, जिसका हमने जिक्र किया था, इसी संविधान संशोधन के द्वारा एक मौलिक कर्तव्य भी जोड़ा जाता है कि प्रत्येक माता-पिता और अभिभावक का कर्तव्य जोड़ा गया। शिक्षा, अपने बच्चों को शिक्षा की व्यवस्था कराने का एक मौलिक कर्तव्य होगा उनका, ये ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य। तो वर्तमान में मौलिक कर्तव्य कितने हैं? ग्यारह है। अगला प्रश्न देखें, मूल कर्तव्य संविधान के भाग चार क के किस अनुच्छेद में समाहित है? देखिए एकदम सामान्य सा प्रश्न, पहले कौन सी समिति द्वारा इसे जोड़ा गया ये पूछा गया, दूसरा प्रश्न पूछा गया कौन से भाग में है, तीसरा प्रश्न पूछा गया कौन से अनुच्छेद में है। तो एकदम सीधा सा है, किस अनुच्छेद में समाहित है? आठ एट दो हजार बारह में प्रश्न पूछा गया। ए ऑप्शन में अनुच्छेद इक्यावन के, बी में आर्टिकल बयालीस, सी में आर्टिकल पचास के और डी में आर्टिकल बावन, कौन से में है? तो हमने अभी चर्चा की थी, इसका जिक्र किया गया है आर्टिकल इक्यावन के में ये शामिल है। दस मौलिक कर्तव्य पहले थे, ये जोड़ा कब गया? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, जिसके द्वारा दस मौलिक कर्तव्य, फिर छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा एक और ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य। तो वर्तमान में इसमें ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं और इसको जोड़ा जाता है बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर इसके द्वारा। ठीक है, तो ये आर्टिकल बयालीस का संबंध नीति निर्देशक तत्व से है। आर्टिकल पचास के तो खैर है ही नहीं, आर्टिकल पचास ही है। आर्टिकल बावन का संबंध केंद्र सरकार यहाँ से शुरू होता है।
आर्टिकल बावन में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। तो इस तरीके से आर्टिकल इक्यावन के ये इसका सही उत्तर है। देखिए अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के भाग चार के अनुच्छेद इक्यावन के, भाग चार के में अनुच्छेद इक्यावन के उसमें नागरिकों के कितने मूल कर्तव्य वर्णित है, कितने मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं। 2011 आर्ट एग्जाम 2011 में प्रश्न पूछा गया। पहला ऑप्शन 10, दूसरा ऑप्शन 12, तीसरा ऑप्शन 15, चौथा चौथा ऑप्शन 11। तो देखें असल में मौलिक कर्तव्य कितने हैं आर्टिकल इक्यावन के में, तो वर्तमान समय की बात करें तो मौलिक कर्तव्य 11 हैं। मूल संविधान में कितने थे? शायद इसका उत्तर आप लोग गलत सोच रहे हैं, मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य थे ही नहीं। आप में से हो सकता है कुछ विद्यार्थियों के मन में मूल, मूल संविधान में कितने थे ये प्रश्न पूछकर 10 का विचार आया होगा। असल में मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य थे ही नहीं। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा तो ये 10 हुए, लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा इसमें एक और मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया तो ये 11 हो जाते हैं। ये उन्नीस सौ छिहत्तर की घटना है और ये 2002 की घटना है। इस तरीके से मौलिक कर्तव्यों की संख्या वो बढ़ के हो जाती है 11। आर्टिकल इक्यावन के संविधान का भाग चार के। तो आपने अब तक देखा पिछले वीडियो में भी और इस वीडियो में भी कि राजनीति विज्ञान से संबंधित प्रश्न जो पूछे गए हैं अब तक वो बहुत ही औसत स्तर के हैं। तो आप तैयारी करते समय इन चीज़ों को थोड़ा सा विशेष ख्याल रखें, विशेष ध्यान रखें। पिछले वीडियो में हमने छः प्रश्नों की चर्चा की थी, दो टॉपिक से रिलेटेड। इस वीडियो में हमने नौ प्रश्नों की चर्चा की, दो टॉपिक से संबंधित। तो कौन से टॉपिक पर विशेष रूप से पूछे जा रहे हैं प्रश्न, वो भी थोड़ा सा ध्यान रखें। भारतीय संविधान और लोकतंत्र से संबंधित चार प्रश्न पूछे गए थे, प्रस्तावना से संबंधित दो प्रश्न पूछे गए। इसके अलावा मौलिक अधिकार से संबंधित पांच प्रश्न पूछे गए, मौलिक कर्तव्य से संबंधित चार प्रश्न पूछे गए। तो अब तक हमने पंद्रह प्रश्नों की कुल चर्चा कर ली है। ऐसे ही आगे कुछ और टॉपिक्स पर से संबंधित कुछ प्रश्नों पर हम चर्चा फिर से करेंगे, ठीक इसी तरीके से विश्लेषण करते हुए। उम्मीद है कि इस विश्लेषणात्मक व्याख्या से आपकी तैयारी में भी आपको मदद मिलेगी और आपको इस बारे में भी थोड़ा सा समझ पैदा होगी कि हमें किस तरीके से अपनी तैयारी को जारी रखना है, आगे कैसे हमें तैयारी करनी है। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी उम्मीद के साथ फिर से अगले वीडियो में हम मिलेंगे, अगली क्लास में हम मिलेंगे कुछ और नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए विदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।